जै मसी की दोस्तों, आज की सुरेगी मन्ना का भाग हमने लिया है पहला कुरिंतियन, उसका दूसरा अध्याए और उसका पंद्रवा पद. पद कहता है, आत्मिक जन सब कुछ पर रखता है, परंतु वो स्वैम किसी मनश के द्वारा परखा नहीं चाहता है. धन्यवाद पिता परमेश्यर, तेरे पवित समर्थी वचन अध्भुते परमेश्यर, तुन्हें हमें अध्भुत तरीके से जीना सिखाया है परमेश्यर, तुन्हें पहले हमारी आत्मा को जिन्दा किया, जो मरी हुई थी, और उसमात्मा पर आपने अपनी आत्मा को डिला, तकि हम तेरी आत्मा की अगवाई में अपने जीवन को चलाए परमिश्र तुन्हें बताया कि जीवन का मतलब क्या है परमिश्र तुन्हें बताया कि आत्मा में जीना और शरीर में जीना कितना अंदर है हमें आत्मा को और राजा बना रहा है हमें शरीर के अनुसार नहीं जीना है स्वभाविक मनश्य शरीर के अनुसार जीता है स्वभाविक मनश्य शरीर के द्वारा जो देखता है उस पर विश्वास करता है लेकिन आत्मिक मनश्य आत्मा के द्वारा जीता है और वो जो नहीं देखता है उस पर विश्वास करता है इसलिए आत्मिक जन शारिडिक वस्तु को सौभाविक जन को परक सकता है लेकिन सौभाविक जन आत्मिक जन को नहीं परक सकता है क्योंकि वो आत्मा की बातों को नहीं जानता है दोस्तों हम भी पहले ऐसे ही थे लेकिन जब परमेशर ने हमारी आत्मा को जंदा किया तो हम जान पाए कि हमें आत्मा में क्या करना है हमें आत्मा में क्या करना है हमें किस तरीके से अपने जीवन को निर्वा करना है हमें कैसे रहना है हालेलुया आत्मा का भोजन क्या है? परमेशर का वचन आत्मा का भोजन क्या है? जो हम प्रात्रा में उसके साथ रहते हुए उसके चर्णों में रहते हुए उसके स्तुति करते हैं और बल पाते हैं ताकि हम उसकी इच्छाओं को पूरा कर सकें ताकि हम उसकी आज्याओं पर चल सकें ताकि हम उसके अनुसार अपने जीवन को बिता सकें यह आत्मा का भुजन है और इस आत्मा को भुजन को पाने के लिए हमें आत्मिक रूप में अपने जीवन को निभाना है हमने अपने शारीर के शरीर के कार्यों को नश्ट करना है आत्मा के द्वारा और यही वाइबल चाहती है यही वाइबल चाहती है कि जब हम आत्मा के द्वारा अपने शरीर के कार्यों को नश्ट करेंगे तो ही हम उस आशीश को पापाएंगे इसलिए रोमियों 12 का पहला क्या कहता है अदा है भाईयों मैं परमेश्वर की दयाका इसमरण दिरा कर तुम से आगरह करता हूं कि तुम अपने शरीर को जीवित पवित्र और ग्रहन योग्य बलिदान करके परमेश्र को समरपित कर दो यही तुमारी आत्मिक आराधना है समझे हैं दोस्तों आपकी आत्मिक आराधना क्या है आपकी आत्मा क्या चाहती है कि हम अपने शरीर का बलिदान करें आपके आत्मे का भोजन क्या है कि हम शरीर का बलेदान करके उसको पवित ठहरा कर और आत्मा के द्वारा चले हम शरीर के द्वारा नहीं चले जो दिखता है हम उस पर विश्वास नहीं करे जो नहीं दिखता है उस पर विश्वास करे हम आत्मा के द्वारा जाने के परमेशर क्या चाहता है हम उसके आत्मा के दोरा चलाएं जो परमिश्वर चाहता है कि हम इसलिए उसने अपनी आत्मा को हमारे अंदर उड़ेला है इश्व मसी को भी फार्सी नहीं समझ सके उसके चेले नहीं समझ सके हाले लिया वो किस्व में याद है जब यहना च्छे तुरेपन से च्छपन के बीश में इश्व मसी ने उनसे क्या कहा था इश्व मसी ने उनसे कहा मैं तुमसे सच सच कहता हूँ जब तक तुम मनुष्ट के पुत्र का मास ना खाओ और उसका लहू ना पियो तुम में जीवन नहीं जो मेरा मास खाता और मेरा लहू पीता है अनुत जीवन उसका है और मैं अन्तिम दिन में उसे जिला उठाऊंगा मेरा मास तो सच्चा भोजन है और मेरा लहू सच्ची पेने की वस्तु है जो मेरा मास खाता और मेरा लहू पीता है वो मुझ में बना रहता है और मैं उसमें परमेशर ने बताया, आईशु मुसी ने बताया कि हमें कैसे जीवन जीना है हमें आत्मा के द्वारा परमेशर की उपस्थिती को हमेशा महसूस करना है उसके वच्छनों के अनुसार चलना है और मसी को हर पल अपने मन में रखना है हर पल मसी के उस रहिसे को हमें जानना है मसी के उस प्यार को हमें जानना है और हर पल उसके आत्मा के द्वारा उसके शरीर के द्वारा उसके लहू के द्वारा हमें अपना जीवन हमें अपना आत्मिक जीवन संपूर्णता के साथ बिताना है तब हिम में इस थरता आएगी तब हिम इस तर रह पाएगे और तब हिम परमेशर के वच्णों के दोरा परमेशर केनुसार जब वो सामरी इस तर यह बहुजड लेने के लिए गए वो समझ रहे थे कि इशोमसी का शरीर का बहुजड जाएगे लेकिन जब वो आए तो इशुमसी ने क्या कहा कि मेरा भोजन ये है कि मैं अपने भेजने वाले की इच्छा पुरी करूँ और उसका कारे पुरा करूँ यहानना चार का चौतिस परमेशर ने बताया है कि हमें किस भोजन के जरूरत है परमेशर ने बताया इशुमसी के द्वारा कि हमें कैसे जीना है इसलिए अगर हम कलीसिया में जाते हैं और हमारी आत्मा हमारे साथ नहीं है अगर हम आत्मी भोजन नहीं पाएंगे तो हम मसी जीवन नहीं जी पाएंगे हमें अपनी आत्मा को प्रबल करना है हमें अपनी आत्मा को शक्तिशाली बनाना है और वशन हमारी आत्मा का भोजन है परमेश्वर की इच्छा हमारी आत्मा का भोजन है परमेश्वर की योश्णा हमारी आत्मा का भोजन है परमेश्वर की आग्या हमारी आत्मा का भोजन है और उसके अनुसार हमें अपने जीवन को पिताना है इसलिए प्रभु मुज辰 के दिल हम क्या लेते हैं? परमेश्वर का मा, इशु मसी का मास लेते हैं, उसका लगू लेते हैं ताकि वो हम में परकट रहे। है परमेशर धन्यवाद देते हैं परमेशर सुनने वाले हर भाई बेन के लिए आशीर सुकर शंगाई मांगते हैं इसलिए हमें आत्मा में चलना है और आत्मी शक्तिक अनुसार हमें उन सामर्थ को देखना है हमें उन शक्तियों को देखना है जो संसार नहीं कर सकता है, वो हमें करना है, क्योंकि हम आत्मा में जीते हैं, और हमारी आत्मा जिन्दा है, हमारी आत्मा राजा है और हमारा शरीर राजा नहीं है, आईए हम दोस्तों प्रात्मा करते हैं, पविद्र परमेश्वर तेरे पवित समर्थी नाम में अद्बु शिफा है, सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीर सुक और चंगाई मांता हूँ, बुद्धी मांता हूँ, ग्याम मांता हूँ, आरात्मा का भोजन, हर भाई हर बहन के लिए मैं देता हूँ परमिशन ताकि वो पाएं और आशीर पाएं और सुक पाएं, शुमसी के नाम से बलवन्त हो जाएं, प्रात्मा अपने सुनी और कबूल की, एमेन, एमेन, एमेन